तो welcome student, आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 1.2 solutions. ठीक है, चैप्टर फर्स्ट relation function का एक्सरसाइज 1.2 के सॉल्यूशन। तो क्वेश्चन नंबर 1 देख लेते हैं। So that the function f R star to R star, ठीक है, तो R star to R star का मतलब ये आपको बताता हूँ, ठीक है, defined by f x equal to one by x, ठीक है। तो क्वेश्चन हमें दे रखा है is one one and onto, ठीक है, तो ये one one and onto है, हमें शो करना है, ठीक है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो आर स्टार एक सेट है आपका, वो क्या है, नॉन जीरो रियल नंबर, ठीक है। तो आर स्टार जो आपको दे रखा है वो एक सेट है किसका, नॉन जीरो रियल नंबर का, ठीक है, इनका है आपका, ठीक है। यानी कि इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो आर स्टार आपको गिवन है, आर स्टार यानी कि जो रियल नंबर है उसमें से आप जीरो को माइनस कर दो, ये भी कह सकते हो सिंपली आप, ठीक है। सो we can say कि ऑल रियल नंबर में से आप क्या जीरो को सब्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है, तो वो डोमेन और रेंज हो जाएगी फंक्शन एफ की, ठीक है। अब हमें क्या दिखाना है, हमें दिखाना है इसे one one and onto. तो पहले पार्ट की बात करते हैं, ठीक है, आगे जो बोला हुआ उसको बाद में। तो पहले हमें दिखाना है one one and onto, तो ठीक है भाई, फॉर वन वन, तो वन वन के लिए देखो, वन वन के लिए वही हमारा पुराना तरीका जो हम करते थे, let x one and x two are two number belongs to R, ठीक है, लिख सकते हैं let x one and x two, जहाँ पे हमारे एक्स वन एक्स टू क्या कर रहे हैं, बिलोंग्स कर रहे हैं आर स्टार को, ठीक है। तो अब हमें क्या दिखाना है, यानी कि हम लेते हैं f x one equal to f x two, हमें क्या x one equal to x two दिखा देना है, ठीक है। तो ठीक है भाई, तो एक्स वन यानी कि तो फंक्शन क्या हमारे पास ये है, तो ठीक है पुट कर लेते हैं one upon x one equal to one upon x two, इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा x two equal to x one, यानी कि x one equal to x two आ गया सिंपली। तो ये तो हो गया वन वन, तो कर दिया हमने वन वन में कोई दिक्कत नहीं आती वैसे, ठीक है, केवल तब आती है जब एक से ज़्यादा डेफिनेशन हो, तब वन वन में थोड़ी सी दिक्कत आती है, ठीक है, तो सिंपल हो गया। अब ऑन टू के लिए, फॉर ऑन टू, ठीक है, तो ऑन टू के लिए तो मैंने इसे करने से पहले आपको बताया भी था कि पहले आपको समझना होता है कि मतलब आपको खुद समझ आ जाए कि क्वेश्चन में हमें क्या करना है। अगर आपको समझ आ गया तो फिर आप उसे पेपर में भी कर सकते हो और उसे समझा सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ठीक है, all real number to real number है एक्सेप्ट जीरो नहीं है, ठीक है, तो ले लेते हैं, ठीक है। तो ये ले लेता हूँ मैं माइनस थ्री, कुछ माइनस नंबर ले लो, ठीक है, जीरो नहीं आएगा तो सीधा वन टू थ्री ले लो। यहाँ पे भी लेते हैं minus three, minus two, minus one, one two three. अब आपको पता है ऑन टू के लिए, ऑन टू के लिए ये सारे नंबर ऑक्यूपाइड होने चाहिए, ठीक है, को डोमेन के कोई भी नंबर खाली नहीं छूटने चाहिए। तो ये x ले लो और x belong कर रहा है आर स्टार को, ये y है, y belong कर रहा है आर स्टार को। और आपको पता है y क्या है, एफ एक्स होता है, ठीक है। तो यानी कि अब हमें ऑन टू के लिए सारे नंबर क्या दिखाने, ऑक्यूपाई दिखाने, ठीक है। अब एक बात सुनो, <clears throat> एक बात सुनो, देखो एफ एक्स आपको equal to one by x है, ठीक है। तो यानी कि मैंने आपको बता रखा है ये क्या होता है वाई, तो यानी कि y equal to one by x. तो इसको मैं रिवर्स कर दूं, यानी कि x equal to one by y. तो अब मैं यानी कि यहाँ से y की वैल्यू पुट करता रहूँ तो क्या मुझे यहाँ x की जो वैल्यू आएगी वो मिलेगी? देखो डेफिनेटली मिलेगी भाई। यहाँ पे आप इसमें से कोई भी वैल्यू पुट कर लो y की, ठीक है। लेट मैं माइनस थ्री पुट कर लेता हूँ, ठीक है, पहले ही पुट कर लो वन बाय माइनस थ्री, तो कुछ डेसिमल में आ जाएगा ना, माइनस में कुछ नेगेटिव डेसिमल में आ जाएगा और वो वैल्यू हमें यहाँ मिलेगी ना। बात समझो कि यहाँ से मैंने कोई वैल्यू उठाई, कोई भी वैल्यू उठा लो आप, मैंने माइनस थ्री उठाई तो यहाँ पे आ जाएगी y की वैल्यू माइनस थ्री। तो जब मैं इसे डिवाइड करूँगा, सॉल्व करूँगा, तो कुछ नेगेटिव, कुछ जीरो पॉइंट समथिंग आएगी, जीरो पॉइंट थ्री कुछ आएगी, यानी कि डेसिमल में आएगी नेगेटिव। तो वो क्या हमें यहाँ मिलेगा? मिलेगा ना। रियल नंबर बोला है तो रियल नंबर में सारे नंबर आएंगे केवल जीरो को छोड़ के, ठीक है। तो हमें यहाँ सारे नंबर मिल जाएंगे, जो भी हम वैल्यू यहाँ पुट करते रहेंगे इसकी जगह यहाँ से उठा के, तो कोई भी वैल्यू आए वो हमें यहाँ इस वाले में डोमेन में मिलेगी ही मिलेगी। तो यानी कि कोई भी नंबर खाली नहीं रहने वाला है। बात समझ आ गई ना? ये कोई भी वैल्यू उठा के यहाँ पुट करो, डेसिमल में आए, किसी भी फॉर्म में आए, ये भी आपका डोमेन भी रियल नंबर है, तो सारी वैल्यू आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। तो y को कुछ भी, कुछ भी ले लो, ठीक है, कोई भी रियल नंबर उठा लो यहाँ से, ठीक है, तो आपको यहाँ पे वैल्यू मिलेगी। दिक्कत तब आती कि अगर यहाँ पे नेचुरल नंबर होता तब डेसिमल में नहीं आती, ठीक है। तो कोई भी नंबर उठाओगे आप, आपको यहाँ पे मिलेगी ही मिलेगी। तो ऑन टू दिखाने के लिए, ठीक है, ऑन टू दिखाने के लिए स्टेटमेंट की जरूरत होती है और ऑन टू ना दिखाने के लिए हमें एक एग्जाम्पल देना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑन टू है, ये सब के लिए हमें कोई भी खाली नहीं मिलेगा। तो हम लिख सकते हैं ना यहाँ पे for each y belongs to R star there is x equal to one upon y belongs to R star, ठीक है, such that fx equal to y, hence onto, ठीक है। तो मैंने आपको बोला है, पहले आपको समझ आना चाहिए। देखो यहाँ पे से कोई भी वैल्यू उठा के रख लो, ये भी रियल नंबर है, ये भी रियल नंबर है, बस जीरो नहीं है, ठीक है। तो कोई भी उठा के रखो, यहाँ कुछ भी आएगा तो यहाँ डोमेन में वो वैल्यू मिलेगी मिलेगी, क्योंकि रियल नंबर है, ठीक है। तो ऑन टू दिखाने के लिए स्टेटमेंट की जरूरत पड़ती है और ना दिखाने के लिए हमें एग्जाम्पल की जरूरत पड़ती है। इतना समझ आ गया। अब देखो सेकंड पार्ट में क्या बोला है, सेकंड पार्ट में बोला है ठीक है, if the set of all, if the result is true, ठीक है, if the domain R star is replace by N, यानी कि इसके जगह हम नेचुरल नंबर रख दें, ठीक है, यानी कि ये हो गया नेचुरल नंबर और इसके लिए बोला है विद को डोमेन बीइंग सेम, तो यानी कि एक तरह से ये रियल नंबर यानी कि y belongs to real ही है, रियल स्टार यानी कि जीरो नहीं है, तो वही रख लेते हैं minus three, minus two, minus one, ठीक है, वन टू थ्री, और ये नेचुरल नंबर है तो natural number one two three four five इस तरीके से, ठीक है। अब हमें बोला है is the result true if the domain are replace by, तो बोला है कि क्या ये आपका यानी कि देखो वन वन तो ये होगा, ठीक है, वन वन क्यों होगा, वन वन के लिए हमें इसमें देखना होता है, वन वन के लिए हमें इसमें देखना होता है, यानी कि ये सब यानी कि किसी ना किसी के साथ पेयर हो जाए आपके एक एक, ठीक है, तो ये तो आपका वन वन हो जाएगा ईजिली, ठीक है भाई, आप देख सकते हो ना, यानी कि इनकी जो भी वैल्यू आएगी वो यहाँ तो मिलेगी मिलेगी, जाहिर सी बात है आपका, क्योंकि रियल नंबर में तो सब वैल्यू होंगे, तो वन वन तो ये होगा ही होगा आपका, ठीक है, वन वन तो आपका ये है। अब ऑन टू के लिए देखिए हम, ठीक है, ऑन टू के लिए यानी कि ये नंबर ऑन टू के लिए, ठीक है, तो ऑन टू के लिए हमें क्या देना होता है, एग्जाम्पल मैंने आपको बताया भी था। देखो अगर मैं सीधा बात करूं कि y equal to मैंने आपको एफ एक्स बोला है और एफ एक्स हमने क्या लिया, यानी कि वन बाय एक्स दे रखा है आपको, ठीक है, ये तो दे रखा है, तो x क्या हो जाएगा, x हो जाएगा वन बाय वाई। अब मैं अगर इसी को उठा लूँ माइनस थ्री को, माइनस थ्री को यहाँ रख दूँ वन अपॉन माइनस थ्री, तो यहाँ पे माइनस कुछ वैल्यू आ जाएगी ना डेसिमल में, ठीक है, डेसिमल में वैल्यू आ जाएगी, तो डेसिमल में तो वैल्यू यहाँ मिलने ही नहीं वाली है, पहला ही नंबर देख लो ये खाली छूट गया और हमें एक ही दिखाना होता है, डेसिमल में तो मिलेगी नहीं, नेचुरल नंबर डेसिमल में होता ही नहीं, तो ऑन टू तो ये नहीं होगा। तो मैंने बोला था ना ऑन टू ना दिखाने के लिए हमें एग्जाम्पल देना होता है, तो एग्जाम्पल दे दो for minus three belongs to R star, ठीक है, माइनस थ्री इसको बिलोंग कर रहा है, और वी डू नॉट हैव, ठीक है, माइनस थ्री के लिए we do not have, we do not have, हमारे पास कोई भी नहीं है, यानी कि we do not have any x belongs to natural number, इनमें से हमारे पास कोई भी नंबर नहीं है, x belongs to natural number, hence not onto, onto नहीं होगा, ठीक है। तो ना दिखाने के लिए एग्जाम्पल, दिखाने के लिए आप स्टेटमेंट दे सकते हो, समझ आ गया ना, ये तो क्लियर है, इजी सा था, ठीक है। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, ठीक है, यहाँ पे बोला है आपको check the injectivity and surjectivity of the following function, ठीक है, फर्स्ट पार्ट लेते हैं हम इसका। तो function natural number to natural number given by f x आपका एक्स स्क्वायर दे रखा है। चलो तो ठीक है, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं इसका।
ठीक है, तो ये भी नेचुरल नंबर है, ये भी नेचुरल नंबर है, ठीक है। तो लिख लेते हैं one two three four, one two three four, ठीक है। राइटिंग में कोई ना जाए, बस <clears throat> समझ में आना चाहिए भैया, ठीक है, राइटिंग में नहीं जाना है। तो ठीक है, तो सबसे पहले <clears throat> तो ऐसे ले लेते हैं हम, ठीक है, मैपिंग की तरह कुछ नेचुरल नंबर डाल दिए। तो हमें पता है भाई वन वन दिखाना है हमें, ठीक है, तो फॉर वन वन के लिए तो पहले वन वन शो कर लेते हैं, ठीक है। तो वन वन के लिए हमें पता है भाई हम क्या कर लेंगे, वही आपका पुराना तरीका क्या, let x one and x two be a two natural number, ठीक है, be a two natural number, natural number ले लेते हैं, ये दो नेचुरल नंबर है, तो यानी कि हमारे पास ये हो जाएगा f x one equal to f x two, ठीक है, और पुट कर लेंगे, मैंने कि हमारे पास फंक्शन ये डिफाइंड है, तो ये जाएगा एक्स वन का स्क्वायर एक्स टू का स्क्वायर, ठीक है। तो एक्स वन का square equal to x two का square, it does not imply, it does not imply, ये आपको ये इम्प्लाई नहीं कर रहा है दैट, ठीक है, x one equal to x two, ठीक है, it does not imply x one equal to x two, क्यों? क्योंकि एक्स वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, प्लस माइनस एक्स टू, ये हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या x one and x two आपके इक्वल नहीं थे, फिर भी उनकी इमेज क्या आ गई, इक्वल आ गई है, ठीक है। और हमें पता है कि x one equal to plus minus x two है, बट आपका जो एक्स वन और एक्स टू है वो क्या है आपके बिलोंग्स करते हैं नेचुरल नंबर को, तो नेगेटिव तो आ ही नहीं सकता आपका, नेगेटिव तो आ ही नहीं सकता, तो हम नेगेटिव लेंगे ही नहीं, तो hence x one equal to x two, तो ये क्या हो गया आपका वन वन, ठीक है, नेचुरल नंबर नेगेटिव तो हो ही नहीं सकते, तो ये आपका वन वन हो जाएगा, ठीक है। Now for on to, ठीक है, फॉर ऑन टू के लिए, तो ऑन टू के लिए आपको पता है कोई इमेज खाली नहीं छूटनी चाहिए, तो आपको यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हो हमें फंक्शन दे रखा है ना f x equal to x square, ठीक है, f x equal to x square. तो अब अगर हम देखें, ठीक है, ऑन टू के लिए क्या है, ये कोई भी खाली नहीं छूटना चाहिए, ठीक है। तो क्या कोई x की ऐसी वैल्यू है, देखो यहाँ पे अगर मैं वन पुट करूँ, ये x है और ये y है, ठीक है, और y क्या होता है आपका इक्वल टू एफ एक्स, तो ठीक है, अगर मैं x की वन वैल्यू पुट करूँ तो वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा, टू पुट करूँगा तो टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर होगा, थ्री पुट करूँ थ्री का स्क्वायर क्या होगा, नाइन होगा, यानी कि वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, ठीक है, थ्री का नाइन। तो क्या कोई ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर टू हो, थ्री हो? तो ऐसा कोई भी नंबर नहीं है नेचुरल में। नेचुरल में ऐसा कोई भी नंबर तो नहीं हो सकता जिसका स्क्वायर टू आ जाए, हो ही नहीं सकता, है ना, टू का स्क्वायर तो फोर है। तो ऐसा कोई भी नेचुरल नंबर नहीं है इसमें, ऐसा कोई भी नेचुरल नंबर नहीं है जिनकी इमेज क्या आ जाए, यानी कि टू आ जाए, थ्री आ जाए। तो यानी कि हमें ऑन टू नहीं होने के लिए एग्जाम्पल देना होता है, तो यानी कि हम लिख लेंगे इसमें सीधा सीधा टू के लिए कि टू बिलोंग्स टू वाई, ठीक है, टू बिलोंग्स टू वाई और हमारा क्या है, y belongs to natural number, तो there is no x belongs to natural number. यहाँ पे टू आपका y को बिलोंग कर रहा है, y belongs to n, तो there is no x belongs to n, तो यहाँ पे कोई भी x में ऐसी कोई वैल्यू नहीं है जिसका स्क्वायर टू हो जाए, तो हम सीधा सीधा hence not onto. Hope so समझ आ गया हो। Now second, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट। तो हमें बोला फंक्शन z to z यानी कि integer to integer given by function आपका सेम ही है एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो देख लेते हैं, ठीक है, ऐसे करके समझ अच्छे से आता है क्योंकि ना देखो इंटीजर ले लो फिर से minus three minus two minus one zero ले लो एक वन टू, वैसी minus three minus two minus one zero one two कुछ, ठीक है, दोनों ही इंटीजर बोले हैं, ठीक है, ये एक्स होता है ये वाई होता है, y equal to f x function same है। तो हमें पहले वन वन के लिए चेक कर लेते हैं, ठीक है, वन वन के लिए, तो ठीक है, तो वही तरीका आपका पुराना वही, let x one and x two be two integer, दो इंटीजर हैं, तो f x one equal to f x two, ठीक है, तो एक्स वन का square equal to x two का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा आपका x one equal to x two, ठीक है, नेगेटिव भी होता है क्योंकि अब देखो x one equal to x two है, क्योंकि अब देखो अगर मैं बात करूं माइनस टू रखूं, देखो इसको समझो, माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर होगा, और टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर होगा, ठीक है, यानी कि अगर मैं एक्स वन और एक्स टू की बात करूं ऐसे, ठीक है, तो दोनों का क्या आ रहा है, फोर आ रहा है, ठीक है, तो ये तो वन वन हो ही नहीं सकता, क्या हो जाएगा, मैनी वन हो जाएगा, क्योंकि माइनस टू का स्क्वायर भी फोर आएगा आपका, ठीक है, यहाँ पे, और टू का भी फोर ही आने वाला है, तो ये वन वन नहीं है, मैनी वन है, हैंस हम इसको लिख लेंगे हैंस not one one, तो ये आपका वन वन नहीं है आपका, ये बात समझ आ गई, ठीक है, तो यहाँ पे आप खुद ही दे सकते हो इसको, तो ये तो क्लियर है बहुत ईजी से। अब बात करते हैं ऑन टू के लिए, ठीक है, तो देखो ऑन टू चेक करने की जरूरत है, ऑन टू चेक करने की जरूरत ही नहीं है, खुद देखो ना, इनमें से ऐसा कोई भी, ठीक है, ऐसा कोई भी एलिमेंट है जो आपको जिसकी इमेज, ठीक है, ऐसा कोई भी आपका नंबर जिसकी इमेज नेगेटिव हो, हो ही नहीं सकती भाई। आप नेगेटिव कोई भी उठा लो ना, ठीक है, यानी कि माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे तो नाइन आएगा, माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो फोर आएगा, यानी कि इन नेगेटिव की भी क्या आएगी इमेज, पॉजिटिव ही आएगी, यानी कि ये नेगेटिव तो सारे ही छूट जाएंगे, तो यानी कि एक भी छूट जाता है तो ऑन टू नहीं होता है, यहाँ तो ये सारे नेगेटिव वाले आपके जितने भी इंटीजर हैं वो सब छूट जाएंगे। तो सीधा सीधा हम लिख लेंगे एग्जाम्पल, ठीक है, फॉर ऑन टू के लिए, तो एग्जाम्पल से बता देंगे कि y equal to minus three belongs to z, ठीक है, there is no x belongs to Z, तो कोई भी ऐसा नहीं है x में जो z को बिलोंग कर रहा होगा नेगेटिव के लिए, ठीक है। तो सीधा हैंस लिख लो, हैंस नॉट ऑन टू, बस आपको समझ आना चाहिए भाई नेगेटिव सारे छूट जाएँगे, है ना, किसी का भी यानी कि इनमें से किसी का भी स्क्वायर नेगेटिव हो ही नहीं सकता, तो यानी कि ऑन टू के लिए ये वाले तो आपके नेगेटिव सारे छूट गए, तो hence not onto. Now देखते हैं थर्ड पार्ट, ठीक है। यहाँ पे बोला है function real to real given by function आपका सेम है यहाँ पे, ठीक है। तो रियल नंबर बोला है इसलिए थोड़ा सा फील करने के लिए हम क्या है डेसिमल वाले नंबर भी ले लेंगे, ठीक है। तो एक आध नेगेटिव ले लेते हैं, minus two, minus one, zero, one, और डेसिमल में भी ले लो, आ, आ, टू ले लो और फिर टू पॉइंट फाइव ले लो, ठीक है। वैसे ही minus two, minus one, zero, one, two, two point five, ठीक है, डेसिमल में भी ले लो रियल नंबर फील करने के लिए। अच्छा, तो हमें वन वन प्रूव करना है पहले तो, ठीक है। तो देखो फॉर वन वन, तो वन वन के लिए सेम टू सेम वही आपका कि x one x two two real number है, x one and x two be two real number, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा f x one equal to f x two, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारा एक्स वन का स्क्वायर एक्स टू का स्क्वायर, तो x one equal to plus minus x two, ठीक है। तो यानी कि ये वन वन तो होगा नहीं, यानी कि इसका मतलब क्या है आपका कि आपका जो एक्स वन और एक्स टू है वो इक्वल नहीं थे, फिर भी उनकी इमेज क्या आ रही है, इक्वल आ रही है, तो ये वन वन तो नहीं होगा आपका सीधा सीधा, ठीक है। तो not one one, not one one, क्योंकि रियल नंबर में सब आ जाएँगे, ठीक है। अच्छा, ऑन टू के लिए बात कर लेते हैं, ठीक है। तो फॉर ऑन टू, अच्छा अब ऑन टू की बात करो तो ऐसा यानी कि कोई भी नंबर नहीं होगा जिसकी, जिसका स्क्वायर क्या नेगेटिव आ जाए, तो यानी कि नेगेटिव आपके फिर छूट जाएँगे, है ना। सारी कहानी वही है आपका सेम टू सेम कि आपका नेगेटिव आपके फिर से छूट जाएँगे। तो यानी कि हम सीधा सीधा लिख लेते हैं इसमें कि y equal to minus three belongs to R, ठीक है, माइनस थ्री ले लो या माइनस टू ले लो, चलो यहाँ पे माइनस टू है तो माइनस टू ले लो, कि y equal to minus two belongs to R, ठीक है, देयर इज नो एक्स, यानी कि माइनस टू किसी की भी इमेज नहीं होगा एक्स में, ये एक्स है ये वाई है आपका, माइनस टू किसी की भी इमेज नहीं होगा एक्स में, तो there is no x belongs to real number, ठीक है, सच that the function, इस फंक्शन के अकॉर्डिंग जो आपको दे रखा है एक्स स्क्वायर, ठीक है, function x equal to x square, तो आप लिख लोगे हैंस नॉट ऑन टू, ठीक है। अब तक ये समझ आ गया होगा अच्छे से, ठीक है। तो ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू का फोर्थ पार्ट, ठीक है। यहाँ पे आपका function natural number to natural number है और फंक्शन आपका यहाँ पे चेंज हो गया दैट इज एक्स क्यूब, तो ठीक है नेचुरल नंबर है आपका, ठीक है। तो यानी कि वन टू थ्री फोर कुछ ऐसे नंबर ले लो और यहाँ भी कुछ एलिमेंट्स ले लो थ्री फोर फाइव, ठीक है। ये आपका एक्स है, ये आपका वाई है, y equal to f x होता है, ठीक है। अच्छा, अब हमें वन वन दिखाना है तो सेम टू सेम वही let एक्स वन, तो यहाँ पे फॉर वन वन के लिए, तो let x one and x two be two natural number, ठीक है। तो यानी कि f x one equal to f x two हो जाएगा आपका, ठीक है। तो पुट कर लेते हैं, हो जाएगा एक्स वन का cube equal to x two का क्यूब, तो ये हट जाएंगे आपके, ये आ जाएगा x one equal to x two, तो वन वन तो ये है, ठीक है। देखो ना, आप वन रखो तो वन का क्यूब आपका वन होगा, ठीक है, टू का क्यूब आपका एट होगा, वैसे ही थ्री का क्यूब आपका ट्वेंटी सेवन होगा। तो ऐसे यानी कि आप कोई भी यानी कि आप यानी कि यूनिक डोमेन के लिए, ठीक है, यूनिक डोमेन लेने पे आपको क्या मिल रही है, यूनिक रेंज मिल रही है, ठीक है। यानी आप कोई भी नंबर लोगे तो आपको अलग नंबर ही मिलेगा, है ना भाई, आपको अलग नंबर ही मिलेगा, यानी कि हर किसी का अलग अलग नंबर मिलेगा। तो यानी कि ये क्या आपका one one function तो है, तो यानी कि हम बोल सकते हैं आपका यानी कि हैंस वन वन है आपका फंक्शन, ठीक है, फंक्शन is one one, तो आपका वन वन तो है, ये आपको समझ तो आ ही गया है ना, हर नंबर के लिए अलग रेंज मिलेगी आपको। अच्छा ऑन टू के लिए देखें, फॉर ऑन टू, ठीक है। अब ऑन टू के लिए अगर आप देखो, ठीक है, ये ऑन टू तो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि बहुत सारे ऐसे एलिमेंट यहाँ पे छूटने वाले हैं जो किसी की भी इमेज नहीं बनेंगे, ठीक है। देखो कोई भी x की वैल्यू आप पुट करो, ठीक है, आप कोई भी x की वैल्यू पुट करो तो क्या किसी का क्यूब टू होता है भाई? Y क्या है, y equal to आपका x cube हो, इसमें से आप x ये टू पुट करके देखो, इसमें टू पुट करोगे तो टू पुट करोगे तो एट आएगा। खुद ही देखो ना, क्या टू किसी का क्यूब है, क्या थ्री किसी का क्यूब है? नहीं है। तो सीधी सीधी सी बात है, ये तो आपके छूटने ही वाले हैं, है ना, यानी कि भाई टू थ्री आपका छूट गया, और अगर आपका कोई एक भी छूट जाए, कोई एक भी छूट जाए तो ऑन टू नहीं होता, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि टू बिलोंग्स टू वाई, ठीक है, ये हम लिख लो y equal to two belongs to आपका नेचुरल नंबर है, ठीक है, there is no x belongs to natural number, ठीक है, there is no x belongs to natural number, ठीक है। तो हैंस, ठीक है, और लिख लो चाहे such that function f x equal to x cube, hence hence not onto, ठीक है, तो आपका ऑन टू नहीं होगा। तो फिर पार्ट देखोगे function z to z given by f x equal to x cube, तो सेम टू सेम ऐसा ही आपका, ठीक है, इंटीजर नंबर है आपके, ठीक है, इंटीजर में एक दो नेगेटिव ले लो, minus two minus one zero, ठीक है, वन टू, यहाँ भी minus two minus one zero one two, तो यानी कि वन वन देखोगे तो वन वन के लिए तो सेम टू सेम यही स्टेप हो जाएगा आपका, देखो क्यूब वाला ही है, ठीक है, वन वन आपका। तो यानी कि आप कोई भी नंबर लो, यानी कि मैं अगर एफ वन लूँ तो वन पे वन आएगा, ठीक है, एफ में माइनस वन लूँ तो माइनस वन पे माइनस वन आएगा, एफ में माइनस टू लूँ तो माइनस टू पे माइनस एट आएगा, एफ टू लूँ तो एट आएगा। तो यानी कि यूनिक नंबर के लिए आपको यूनिक ही एलिमेंट मिला, यानी कि यूनिक रेंज मिल रही है, यूनिक डोमेन के लिए यूनिक रेंज मिल रही है, तो यानी कि वन वन है, ठीक है। आप ऐसे ही खुद से लिख सकते हो इसको करके। वैसे अगर मैं बात करूँ ऑन टू के लिए, तो ऑन टू के लिए देखो ना भाई किसी, ठीक है, ऑन टू के लिए मैं देखूँ कि किसी का भी आपका, किसी के लिए भी आपका देखो किसी की भी इमेज माइनस टू नहीं होगी, है ना भाई, किसी का यानी कि माइनस टू किसी का क्यूब होता है नहीं होगा, ठीक है, माइनस टू नहीं होगा आपका किसी का भी क्यूब। ऐसे ही ले लो माइनस थ्री किसी का क्यूब नहीं होगा, तो यानी कि ये नंबर तो छूट जाएंगे ना, तो सेम टू सेम रीजन आ जाएगा आपका, ठीक है, तो आपका सेम टू सेम रीजन आ जाएगा। इसी तरीके से आप लिख सकते हो, यानी कि भाई y equal to minus two belongs to Z, there is no x belongs to Z such that, such that fx, fx equal to x cube, hence not onto। तो मैंने आपको बोला है पहले आपको समझ आ जाए, उसके बाद ये सब तो आप लिख सकते हो खुद से, ठीक है, राइटिंग में नहीं जाना, केवल आपको समझ आना चाहिए कि कैसे करा जा रहा है और क्या करा जा रहा है, फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है।